अब क्योंकि यूपी में चुनाव होने हैं तो ऐसे में नूटबंदी बड़ा मुद्दा बन गया है यहां नूटबंदी के बहाने यूपी के सियासत के दो बड़े चेहरों के बीच भी बयान बाजी हुई पहले अखिलेश ने माया को बीबीसी कहा तो माया वती ने अखिलेश को स्पी का बबुगा हालां कि हम उनका नाम नहीं लेते हैं आज कल पत्सर वाली सरकार अब लेकिन मैं उनका इधर टीवी पे देख रहा हूँ कि बहुत आप लोगों की महरवानी से बुगा बहुत आ रही है टीवी पर ये दूसरी बीबीसी हैं बुगा ब्रॉटकास्टिंग कापरेशन मैं देख रहा हूँ एक्सप्रेस वे समाजवादियों ने खोला वोला ये आदा दूरा खोल दिया एक्सिलेंट हो जाएगा मैंने यमिना एक्सप्रेस खोला था तब भी कहा था इस एक्सप्रेस वे पर सो किलोमेटेर्ज उपर मच चलना मैं आज भी कहता हूँ आप सब को भी कहता हूँ कि अगर एक्सप्रेस वेयो सड़क अच्छी है तो कम से कम इतना ख्याल रखना कि रफ्तार बहुत ज़्यादे नहीं रखना अभी हमें चलना सीखना है ये एक्सिस कंट्रोल एक्सप्रेस वे है और टेस्ट कौन करेगा भई अगर मजबूती का टेस्ट करना होता हाती भी चलवा सकते थे लेकिन मिराज और सुकोई से ज़् मजबूती का टेस्ट कुछ कोई नहीं दे सकता है और इसलिए क्योंकि जो लखनों में हाती लगे हैं पिछले नौ साल से बैठे का बैठा है खड़ा का खड़ा है तो बताओ उनसे क्या कहें विकास के बारे में सप्पा जो मुख्या है उसके भबुआ को भी मालूम है और जो सप्पा का जो मुख्या है उसको भी मालूम है कि अब वो पावर में आने वाले नहीं हैं इसलिए वो इदर उदर मारे मारे घूम रहे हैं गड़वन्दन के लिए तो गड़ सप्पा मुख्या अलादा घूम रहा है उसका भबुआ अलादा घूम रहा है मुझे ये मालूम पड़ा कि सप्पा मुख्या का भबुआ जो है तो वो इदर पारले में भी घूम रहा है उसको होना कि ये उत्तर परदेश में नोटबंदी पर एक ओजा संसद में संग्राम छिड़ा है तो वहीं यूपी के सियासत भी अब नोटबंदी के चारों और चक्कर लगाने लगी है नोटबंदी को लेकर आज सियम अखिलेश दिल्ली में प्रधानवंतरी मोधी से मिले उधर एस्पी नेता नरेश अगरवाल ने आरूप लगाया कि यूपी चुनाव को देखते हुए ही मोधी सरकार ने नोटबंदी का फैसला लिया और इस बीच बीजेपी नेताओं का ये दावा है कि नोटबंदी का विरूद करने वालों को यूपी चुनाव में जनता जवाब देगी पांस सो और एक हज़ार उपे के नोटबंदी के मुद्ध के एर्दगिर्थ भूमती नजर आ रही है समाज जादी पार्टी तो सीधा आरूप लगा रही कि यूपी चुनाव को ध्यान में रखकर ही मोधी सरकार ने नोटबंदी का फैसला लिया है अकर उत्तर फदेश का चुनाओ इतना इंपॉर्टन चुनाओ हो जाएगा कि देश की 94 परसंट जनता को सड़क पर खड़ा कर दिया जाएगा तो बिदेश चे काला धन कब आएगा ये भी हिंदुस्तान के लोगों को पता लग जाए चुनाओ को समय तो यही निलना हुआ था चुनाओ को समय तो यही बात करी गई थी चुनाओ को समय ये हुआ था कि विदेश चे काला धन लाएगे हिंदुस्तान के काले रंकी बात नहीं हुए थी उदर ब्यस्पी एदक्ष मयावती ने नोडबंदी पर पीमोधी के सर्वे पर सवाल उठाते हुए लोगसभा भंग करने चुनाव कराने के चुनावती री तो जवाब देते हैं ववित्वमंतिय अरूर जेटली ने कहा डाला कि उन्हें इसका जवाब यूपी चुनाव में मिल जाएगा उत्तर पर प्रदेश में चुनाव होगा और उनकी पार्टी की क्या स्थिती रहती है उनको उत्तर परदेश के चुनाव में पश्ट होगा यूपी के सियासत पर नोडबंदी का मुद्धा इस खदर चाया है कि सुबह के सियम अखलिश यादव भी इस मुद्धे पर पी-म मोदी सम्मिलने दिल्ली पहुँच गए पी-म से मुलाकात के बाद भी नोडबंदी पर अखलिश की नाराज़गी कम नहीं हुई साफ है कि यूपी के सियासत का सबसे बड़ा मुद्धा आप नोडबंदी हो गया है सिगनल तोड़ नहीं पाएगा और वाहन चोरो पर भी नकेल कस जाएगी एक ऐसी खास डिवाइस पर देखिए यह स्पेशलिस्ट डिपोर्ट चुराहे पर लाल बत्ती होते ही तीन साइट से आ रहे सबी वाहन बंद हो जाएगे जब तक ग्रीन सिंगनल नहीं होगा कोई उन्हें स्टार्ट भी नहीं कर पाएगा वाहन बंद होने के बाद भी कोई आगे बढ़ता है तो पुलिस कर्मी से नहीं बच पाएगा कोटा के IIT चातर देविन राज गुमा ने ये खास डिवाइस तयार किये है और अगर कोई वेक्ती सिंगनल तोड़ भी देता है तो उसकी बाइक को वो दुबारा स्टार्ट नहीं कर सकता कोटा शहर में बिगडी ट्राफिक विवस्ता से इन लोगों को निजात दिलाने के लिए देविंद्र राज की दिमाग में ये आईटिया आया उन्होंने इलेक्ट्रोनिक सरकीट तयार कर तीन डिवाइस बनाए हैं तीन तरफ से जब ट्रैफिक ब्लॉक होगा रैट सिंगनल होगा तो खुद बखुद एक सेंसर के जरिये आने वाले जो सभी वाहन है वो बंद हो जाएंगे और पूरा की पूरा एक सेंसर सिस्टम है उस चोराहे पर काम करेगा इस तरह का बहुत थास डिवाइज कोटा आईटियाई के छात्र देविंद्र राज ने तयार किया है जोकि इस वाहन में इस बाइक के अंदर आपको नजर भी आ रहा होगा